स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। बहुत लंबे अरसे से ये डिस्कशन मैं आप सब लोगों के साथ करना चाहती थी। बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स आप लोग फॉलो करते होंगे, इंडियन व्लॉगर्स भी और इंटरनेशनल व्लॉगर्स भी। आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे व्लॉगर्स हैं जिन पे पेट्स हैं। दो बीवी वाला व्लॉगर हो या फिर पायलट जोड़ी या फिर एक लड़की है, उसका नाम भी किसी ने उस दिन comment में दिया था मुझे, क्रेजी काव्या करके, है ना, और the Ibrahim family, है ना। इन सब के पास आ, किसी पे पेट रहा है इन द पास्ट और किसी पे अभी है। Pet in the sense furry babies, जिनको हम फरी बच्चे भी कहते हैं। मैं इस पॉडकास्ट में उनको फरी बच्चे करके ही बोलूँगी। तो ये बच्चे जब लेके आते हैं मोस्ट ऑफ द व्लॉगर्स, तो आपने देखा होगा कि उनके पपी फेज में जब कोई भी डॉग लेके आए या कोई कैट लेके आए तो इन फरी बच्चों के पपी फेज में सबसे ज़्यादा content खींचा जाता है और सबको बहुत अच्छा भी लगता है, सब बहुत ही ज़्यादा you know attach हो जाते हैं। और उसके बाद आपको एक डाउनफॉल दिखती है उस content में, क्योंकि वो बच्चा बड़ा हो गया। डॉग्स या कैट्स या बाकी जो भी पेट्स लेके आते हैं यूजुअली ना वो बहुत जल्दी से बड़े हो जाते हैं, है ना। बच्चे तो छोटे बच्चे जो होते हैं उन पे ज़्यादा लंबा content खींच पाते हैं क्योंकि वो टाइम लेते हैं बड़ा होने में। पर पेट्स के साथ ऐसा है कि एक लाते हैं दूसरा भूल जाते हैं, ऐसा बहुत सारे लोग करते हैं। मैं ये तो नहीं कहती कि सारे इन्फ्लुएंसर्स ऐसा कर रहे हैं, पर मैं आपको प्राइम एग्जाम्पल आज देती हूँ कुछ ऐसे इन्फ्लुएंसर्स का जो मेरे हिसाब से अपने पेट पे content खींचने के बाद उसके बाद वो अपने पेट को कहीं ना कहीं भूल गए, फरी बच्चे को भूल गए, या फिर अपने फरी बच्चे को अब उतनी अटेंशन नहीं देते जो वो डिज़र्व करता है, क्योंकि उसको अपनी फैमिली जिसमें उसको लेके आया गया, अगर उसी फैमिली में उसको प्यार नहीं मिलेगा तो कहाँ मिलेगा। आप लोगों को याद होगा जो ये ज़बरदस्त व्लॉगर हैं जिनकी दो बीवियां हैं, खूब सारे बच्चे हैं, इनके घर में आपने टाइम एंड अगेन बहुत सारे नए पेट्स देखे होंगे। अब तो इन्होंने फार्म ले लिया है ना, पर उससे पहले ये जो ज़बरदस्त व्लॉगर हैं ये अपने घर पे अलग-अलग ब्रीड के फरी बच्चे, चाहे वो कैट्स हो या डॉग्स हो या फिर वो चिपकन आपको याद होगा, it was actually a lizard, उसको लेके आए, बर्ड्स को लेके आए। एंड कुछ टाइम तक वो इनके व्लॉग में दिखते थे क्योंकि वो जो सीकू है इनका बेटा, उसके लिए वो एंटरटेनमेंट का जरिया बनते थे, क्योंकि सीकू के लिए तो वो टॉय थे, वो जीते जागते टॉय थे, वो थोड़ी ना कोई सांस लेने वाले इमोशंस वाले जीव थे। पापा मुझे ये दिला दो, पापा मुझे कैट दिला दो, पापा पापा मुझे डॉग दिला दो, पापा मुझे बर्ड, पापा मुझे चिपकन दिला दो, पापा मैं ना चिपकली को अपने ऊपर रखूंगा। हर तरीके का एनिमल इनके घर पे दिखा। काफ़ी लंबे वक्त तक राजा रानी दिखे। अब वो कहते हैं कि अब बड़े हो गए हैं, ये है राजा रानी, ये ज़बरदस्त दिख रहे हैं, देखो भाई बड़े हो गए, तुम लोग कहते हो कि नहीं है बट मेरे घर पे राजा रानी नहीं रह सकते थे। भाई तुम लेके क्यों आए? तुम छोटे में उनको लेके आते हो, फैमिली के बीच में रखते हो। इनका छोटा सा एक याद है आप लोगों को, पमेरियन था वो, कौन सा डॉग था, घर में रखते थे, उसके बाद दिखना बंद हो गया क्योंकि हमारे घर में और बच्चे पैदा होने थे। अरे तुम्हारे घर में बच्चे पैदा होने हैं तो हर हफ्ते, हर दूसरे हफ्ते तुम्हारा बेटा क्यों एक नया पेट लेके आता है?
मजाक क्यों बना रखा है? इन जीवों में अगर आवाज़ नहीं होती, ये मुंह से बोल नहीं सकते। इन फरी बच्चों में इमोशंस तो होते हैं, इन्हें अटैचमेंट हो जाती है अपनी फैमिली से। पेट शॉप को टॉय शॉप बना रखा था सीकू ने, उसको बर्ड्स दिखी वो लेके आ गया। नेक्स्ट डे नीचे वाले घर में जमीन पे केज रखा हुआ है। आपको पता है ऐसे बर्ड्स के केज को कभी भी जमीन से सटा के या फिर वॉल से सटा के नहीं रखते, क्योंकि उन पे अक्सर चींटियां चढ़ जाती हैं और वो बहुत डेंजरस हो जाता है। बट मैं आपको याद दिला दूं कि इसकी जो बीवियां हैं, कॉनिका मिनोल्टा, ये दो बीवियां, ये आदमी, मुझे इस फैमिली से कोई उम्मीद नहीं है। जितना इनके बारे में आज तक सुना गया है, जो इंसान की कदर नहीं करते तो वो जानवर की कदर या उसकी इमोशन की कदर कैसे करेंगे। तभी तो मुझे जब ये लगता है ना, फार्म खोल लिया, वहाँ बच्चों का ख्याल रख रहे हैं, अच्छी बात है, अगर दिल से रख रहे हैं तो ऊपर वाला ज़रूर ब्लेस करेगा। बट अगर इसमें भी कोई टेक है कि उन बच्चों को चोटें कैसे लग रही हैं, अगर कुछ और ही चल रहा है तो फिर ऊपर वाले से डर के चले, क्योंकि कंटेंट सब कुछ नहीं होता, कर्मा उससे बड़ा बहुत कुछ होता है। जी हाँ, मुझे पता है comment सेक्शन में कई लोग लिखते हैं कि इनको नहीं समझ में आएगा, इतना तो कुछ इनको मिल गया है, पर ये कहते हैं ना, all that glitter is not gold. समझिए, वक्त दीजिए ऊपर वाले को। सच बता रही हूँ, जो इंसाफ इंसान नहीं सोच सकता उससे हजार गुना बेहतर इंसाफ भगवान करके दिखाते हैं। अब बात करते हैं उस कपल के बारे में जो कि बहुत एजुकेटेड हैं, जिन पे देखिए मैं सच बोलूं तो इनके केस में मैं ऐसा नहीं बोलूंगी कि इस कपल को अपने पेट से, अपने फरी बच्चे से प्यार नहीं है। नहीं, प्यार है और वो दिखता है। जिस तरीके से बच्चा रिएक्ट करता है, जैसे वो टेल वैक करता है अपनी पूंछ हिलाते हुए, बहुत प्यार से इन लोगों से हमेशा मिलता है। I know बहुत लंबे वक्त के लिए ये पायलट जोड़ी बहुत बिजी भी थे। मैं किन के बारे में बात कर रही हूँ आप समझ गए होंगे। पर मैंने एक चीज़ हमेशा देखी है कि जब भी ये लोग बच्चे को छोड़ के जाते थे तो किसी बोर्डिंग में या फिर किसी के घर पे, बट हमेशा इस जोड़ी ने जैसे ही ये लोग वापस लौटे हैं बच्चे को लेके आ जाते थे। तो हाँ, ये मैं मानती हूँ कि अगर बहुत ट्रैवल है आपकी लाइफ में तो कोई पेट या तो अपने साथ रखिए, अगर आप ले सकते हैं उसको ट्रैवल पे साथ तो ले जाइए, पर नहीं रख सकते और बार बार ट्रैवल करना है तो आप फरी बच्चे को मत पालिए, क्योंकि सच मानिए उनके इंतज़ार की इंतहा हो जाती है। और अगर आप लगातार ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो उनके इंतज़ार ख़त्म ही नहीं होती, और जैसे आप आएंगे मिलेंगे फिर आपको जाना है। तो इस जोड़ी ने बहुत लंबे टाइम के लिए बहुत ट्रैवल भी किया, शोज़ भी करे। वो इनका फेज था जब बच्चे को ये लगातार अपने घर पे नहीं रख पा रहे थे, तो इनकी मजबूरी थी, वो हम समझ सकते हैं, कोई बात नहीं, इनके कमिटमेंट्स थे। पर अब जब मुझे लगा कि चलो जी इनकी लाइफ में थोड़ी स्टेबिलिटी आ रही है, ये एक बहुत बड़े सुंदर से अच्छे से घर में शिफ्ट हो गए हैं, जहाँ पे इनके फरी बच्चे को you know वो छोटा सा एक बाहर वरांडा है, वहाँ पे बच्चा खेल भी सकता है, ग्रास बहुत अच्छा सा ग्रास पैच है। मैं तो इनिशियली उसके लिए बहुत खुश हुई थी, पर अब हाल ही में उसकी हालत देख के लग रहा है कि उसके साथ हो क्या रहा है, उस पर क्या ध्यान नहीं दिया जा रहा। देखिए जो व्लॉग में दिख रहा है, मैं उसके बेसिस पे ये बोलूँगी कि बच्चा मुझे 90% ऑफ the times बाहर ही दिखा है, वो घर के अंदर नहीं दिखता। अब लोग बोलेंगे छोटे बच्चे हैं ऐसे कैसे। देखिए जो पेट्स होते हैं वो भी बच्चों की तरह ही होते हैं। आप उनको घर से बाहर रखोगे तो वो एक सेपरेशन एंजाइटी, वो एक दूरी जो आप बना के रख रहे हो वो बहुत गलत है। जब मैं अपनी पेट लेके आई थी, मैं फरी बच्ची लेके आई थी जो मेरे घर पे है, उसके साथ आप मानेंगे क्योंकि इनिशियली हमें समझ नहीं आ रहा था कि उसको कैसे रखना है, तो हम उसको लिविंग रूम में रखते थे। तो उसने वो एक आवाज़ निकालती थी बड़ी प्यारी, बुप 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 रात को। तो फिर हम थोड़ी देर लेके आते थे, खेलते थे, फिर रख देते थे। फिर धीरे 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 अपने आप आज उसने ये वो कर दिया है, काफ़ी साल हो गए उसको आए हुए। एंड अब उसका ये आलम है कि मैं साइड में सोती हूँ, मेरे बेड पे पूरी जगह लेके वो सोती है। उसको मतलब जहाँ मैं सो रही हूँ वो मुझे स्क्रैच कर करके बस उसको वहीं पे सोना है और पूरी रात मुझे लात मार मार के साइड करती है कि हट जा, मुझे जगह दे। मेरे जब मैं सुबह उठती हूँ तो मैं ऑलमोस्ट आधी बेड से घिरी होती हूँ क्योंकि मेरे पूरे उस पर पिल्लो पे वो होती है। तो ये तो बहुत नेचुरली ये बच्चे जो होते हैं अटैच हो जाते हैं। हम भी वो थे कि अरे नहीं नहीं कुत्तों को बेड पे नहीं चढ़ाना टाइप्स है ना। बट ओवर द इयर्स ये सारे के सारे जो कि बाउंड्रीज बनाए हुए थे ये अपने आप खत्म हो गए और ये इनका प्यार जो होता है फरी बच्चों का ये ख़त्म कर देता है। फिर किसी से ऐसी हीक नहीं आती कि नहीं यार ये ज़मीन पे रहती है तो इसको ऊपर बेड पे नहीं लेना, ऐसा अब कुछ है नहीं। तो वैसे ही इन लोगों का इतना प्यार है, मैंने देखा है दिल से प्यार करते हैं दोनों जो हस्बैंड एंड वाइफ है पायलट जोड़ी में, वो फरी बच्चे को प्यार ज़रूर करते हैं। बट ये रिसेंटली ये डिसीजन कि वो घर के अंदर नहीं दिख रहा ज़्यादा, ये मुझे समझ नहीं आ रहा। कैसा भी मौसम होता है, मुझे नहीं लगता कि इस टाइम पे ठंड के मौसम के दौरान उसको बाहर रखना सही है। छोड़िए ठंड छोड़िए, गर्मी छोड़िए, किसी भी मौसम में उसको बाहर क्यों रखना है, वो फैमिली मेम्बर ही तो है। और मैंने अक्सर लोगों का देखा है, इस फैमिली की मैं पर्टिकुलरली बात नहीं कर रही, बट हाँ एक व्लॉगर थी जो कि आज लाइफ कोच बनती हैं, जिनका जो चैनल था उसके चैनल का नाम मिलता जुलता था विद हैप्पीनेस, है ना। I am sure लोग समझ गए होंगे। वो दो डॉग्स लेके आई, बड़े प्यारे थे, एक लैब्रा था और एक गोल्डन रिट्रीवर। और एक टाइम तक व्लॉग में खूब दिखाया जब उनका पपी फेस था, ठीक है, इंस्टाग्राम पे भी खूब रीलें बनाई। और उसके बाद अपने कहीं स्टूडियो में शिफ्ट हो गई एक दूसरे घर में, क्योंकि वो जो लाइफ कोच है उनका एक बड़ा शौक था कि वो लगातार अपने स्टूडियो बहुत ज़्यादा बिल्ड करवाती रहती थी। तो ऊपर पूरे के पूरे फ्लोर पर जब स्टूडियो बन के भी उनको समझ नहीं आया तो एक और स्टूडियो बनाने के चक्कर में एक और घर में शिफ्ट हो गई। शिफ्टिंग के बाद दो बिल्लियाँ वहाँ पे ले ली, बिकॉज पेट्स के साथ कॉन्टेंट तो बनाना ही है ना। एंड जब लोगों ने पूछा कि वो बच्चे कहाँ गए, दिखते नहीं, तो वो इन लॉज के साथ छोड़ दिए। मुझे तो ये तुक ही समझ नहीं आता, छोड़ कैसे देते हो यार, अपने बच्चे छोड़ते हो क्या? जब एक बच्चा होता है उसके बाद जब दूसरा होता है तो पहले को छोड़ देते हो? ये कैसे जिगरा कैसे मानता है? अच्छा अच्छा, ज़बान नहीं होती उन बच्चों की, रहने दो। उनकी जो ज़बान है ना वो डायरेक्ट है, उनका दिल का रिश्ता ऊपर वाले से डायरेक्ट है। उनकी दिल की आह क्यों लेनी है? अगर आप नहीं पाल सकते, मैं एक ही चीज़ कहूँगी, कोई व्लॉगर है वो नहीं पाल सकता, विच इज़ वेरी रॉन्ग, क्योंकि आपने उसको पाला है, अब आप उसको अपने से अलग करोगे तो गलत होगा। बट अगर आप उसको निगलेक्ट कर रहे हो, अगर उस पर ध्यान नहीं दे रहे, उसको बाहर बांध रहे हो, तो ऐसा मत कीजिए। अगर आपको ये लगता है कि अपने घर में नहीं ला सकते, सफाई धराई का बड़ा आपको वो है, खुद तो वैसे लोग, कितने लोग नहाते भी नहीं है व्लॉगर, उनकी हालतें दिखती हैं, बट चलो जी आपको होगा। पर अगर बच्चे को आप घर में नहीं रख सकते, प्यार नहीं दे सकते, वक्त नहीं दे सकते, आपको ट्रैवल करना है, कमिटमेंट्स हैं, then please give that baby to a family जो कि उसको प्यार देगी। जो आपने रिसेंट एक रील में भी देखा होगा, वो बहुत ही फेमस रील है जहाँ पे एक लैबरा जो है, नहीं गोल्डन रिट्रीवर है, वो पतली सी हो रखी है, उसको बांध के रखा हुआ है पता नहीं न जाने कितने दिनों से, वो अपने ही उसमें बैठी हुई है। मैं बता भी नहीं सकती, मेरा दिल इतना ख़राब हुआ वो रील देख के। एंड फिर उसको जब रेस्क्यू करा, वो बच्ची इतनी खुश हो गई, क्योंकि ऐसे घर में क्या वो खुश रहेगी जहाँ पे उसको बाहर बांधा है या कोने में बांधा है और वो वहीं पे सब कुछ कर रही है। आप समझ रहे हो, वहीं पे स्टूल्स करे हुए हैं, वहीं पे सब कुछ है, वहीं पे खाना है। दिल कितना ख़राब हुआ, इसलिए नहीं कि वो गंदगी में बैठी थी, इसलिए कि ये बच्ची तो खेलना डिज़र्व करती थी। ये बच्चे बहुत अच्छी लाइफ डिज़र्व करते हैं, चाहे वो स्ट्रे फरीज हो या वो ब्रीड वाले बच्चे हो जिनको आपने अडॉप्ट करा है। अडॉप्ट don't shop. पर अगर बाई चांस आपने शॉप कर भी लिया तो प्लीज़ हाथ जोड़ के प्रार्थना है, उनके पपी फेज निकलने के बाद जब वो बुढ़े हो रहे हैं तो उसमें भी उनका पूरा साथ दीजिए। I would like to mention certain vloggers अब जिन्होंने एक्चुअली एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल सेट करा है। सबसे पहले मैं नाम लूँगी Sambhavana सेठ का। हाँ, उनके व्लॉग्स में हम बच्चे देखते हैं, हाँ अपने फरी बच्चों पे उन्होंने कंटेंट बनाया हुआ है, हाँ उनके बहुत सारे ट्रेंडिंग व्लॉग्स बच्चों पे है, पर कभी भी आपने कोई कमी आती देखी है उनके केयर में? कभी भी आपने देखा है कि उन्होंने निगलेक्ट करा हो? अगर वो कहीं जाती भी हैं तो केयर टेकर घर पे जो उनकी घर पे उनकी हेल्प करती हैं वो होती हैं। पहले तो दो थी, अभी एक है because एक चली गई हैं। कभी भी मैंने Sambhavana या अविनाश को नहीं देखा कि उन्होंने गुस्सा करा हो या फिर you know किसी बच्चे से मिसबिहेव करा हो या फिर किसी बच्चे को बाहर बैल्कनी में बांध दिया हो क्योंकि ये परेशान कर रहा है। कभी भी नहीं। रात को कितने भी थके होते थे दोनों, खेल के सोएंगे। इतनी बार Sambhavana आप नोटिस कीजिएगा, एक बार वो कहीं से आ रही थी बहुत थक के, एंड आते ही I was shocked, मैं भी ये ना कर पाऊँ, सच बताऊँ, अगर मैं कहीं से थक के आ रही हूँ तो मैं रेस्ट करके जाऊँगी, बट she is someone, अरे वो मेरा वेट कर रही है, चेरी वेट कर रही है, चलो चलो इसको लीश बांधो, मैं लेके जाऊंगी नीचे खिलाने के लिए। अरे इसकी तबीयत ख़राब लग रही है, फटाफट फ़ोन करके वेट के पास लेके जाती हैं। अगर उस टाइम पे कार नहीं ले जा पाती, फटाफट से ऑटो में बैठती हैं, अकेले लेके जाती हैं। हमेशा ग्रूमिंग पे ध्यान दिया, बच्चों की ट्रीट्स पे ध्यान दिया। वेकेशन पे गई तो हमेशा कितनी बार तो वो बच्चों को लेके गई हैं ताकि उनके लिए भी तो थोड़ा डिफरेंट हो जाए। कितना अच्छा लगता है वो एनवायरनमेंट देख के जहाँ पे आपको पता है कि ये just for the sake of vlogs प्यार नहीं करती, ये एक्चुअली में दिल से अपने बच्चों को प्यार करती हैं। कोको के बुढ़ापे के दौरान जो पहला वाला था कोको सीनियर, उसकी हालत कितनी ख़राब हो चुकी थी, बट Sambhavana डिडंट गिव अप। उन्होंने ये नहीं सोचा कि इसको मैं किसी शेल्टर में दे देती हूँ, वो ध्यान रख लेंगे, अरे इसकी हालत ख़राब है, कभी भी नहीं। She did her best till his last day. अब मैं एक और व्लॉगर फैमिली की बात करती हूँ। आप बड़े शौक होंगे नाम सुन के, क्योंकि हाँ वो काफ़ी हद तक प्रॉब्लमेटिक है, पर एक कहते हैं ना, एक स्केल पे जहाँ पे वो खरे उतरे मेरे लिए, जिसकी वजह से भी शायद मैं उनके व्लॉग्स देखती थी, वो था कडल।
तो Ibrahim फैमिली की बात कर रही हूँ मैं। इनिशियल डेज़ में मुझे लगता था कि कडल जो है वो इन लोगों का बेबी मतलब फरी बच्चा है। बाद में मुझे समझ में आया कि वो मैडम का था और जब मैडम इकट्ठे रहने गई जनाब के साथ तो कडल को इन लोगों ने एक्सेप्ट करा in their family. I must say इन लोगों ने जैसे कडल का ख्याल रखा वो मुझे कहीं से भी फैब्रिकेटेड नहीं लगा, वो जेन्युइन था। इनफैक्ट आप लोगों को याद होगा ये लोग जब भी वेकेशन पे जाते थे डेला या लोनावला तो हमेशा कडल को लेके जाते थे और हमेशा उसको हाथ से खिलाना, उसके खिलाने का ध्यान रखना। रिजा बहुत ज़्यादा अटैच थी, इतनी कि उसने उसके बाल, कडल के बाल संभाल के रखे थे। वो वो तो रोज़ ऊपर जाती थी, आप मुझे कडल दे दो, मुझे उसे खाना खिलाना है। बड़ी केयर सब लोग करते थे, बड़े प्यार से रखते थे। आपको पता होगा कि एज मुस्लिम्स वो नहीं रख सकते हैं डॉग को, और ये मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे इन्फॉर्म किया था। पर उसके बावजूद भी जिस तरीके की अटैचमेंट सबकी थी, जैसे एक्सेप्ट किया था, जैसे वो प्यार देते थे, जैसे उसका बर्थडे मनता था, I will say to a great extent अगर मैंने इनके व्लॉग्स कभी दिल से देखे थे तो वो हर व्लॉग देखा था जिसमें कडल सेंटर ऑफ अट्रैक्शन था। और आपको मैं बता नहीं सकती कि मेरा दिल कितनी बुरी तरीके से डूबा था जिस दिन वो व्लॉग आया था, that cuddle passed away. Because देखिए कोको का तो बहुत टाइम से ऐसा था कि उसकी तबीयत ख़राब चल रही थी, वो सीनियर डॉग था, बट कडल का मुझे लगा नहीं था कि एकदम से, और सच बात है पग ब्रीड्स का ऐसा ही होता है। इसे लोग कहते हैं कि अवॉइड करना चाहिए, पग ब्रीड्स को नहीं पालना चाहिए। शॉर्ट नोज ब्रीड होते हैं, ब्रीदिंग इश्यूज होते हैं, जैसे जैसे एज बढ़ती है और भी ज़्यादा इनके नेजल इश्यूज बढ़ते हैं और सीजर्स भी बहुत आते हैं। वो एक बहुत बड़ा इशू रहता है पग ब्रीड्स के साथ या फिर शॉर्ट नोज ब्रीड्स के साथ। So coming back to the topic, इतना बोलूँगी कि Ibrahim फैमिली ने कुछ सही करा या नहीं करा, एक चीज़ मुझे हमेशा सही लगी कि बच्चे का ख्याल बड़े दिल से बड़े प्यार से रखा। बस अपनी पॉडकास्ट के थ्रू इतना ही मैसेज मैं आप सब लोगों को देना चाहती हूँ कि अगर कोई ये सोचता है कि इन बच्चों को पाल लो just for the sake of vlogging, cute videos, तो प्लीज़ ऐसा ना करें। दूसरा, अगर आप एक बच्चे को लेके आ रहे हो, एक फरी बच्चे को अपने घर पे लेके आ रहे हो, तो याद रखिएगा एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, सोच समझ के लेके आइएगा। आप पूरी ज़िंदगी इनके, इनकी पूरी ज़िंदगी, क्योंकि इनकी ज़िंदगी कम होती है हमारी ज़िंदगी से, तो इनके जितने भी साल है उस दौरान आपको इनका साथ पूरी तरीके से निभाना है, हर इमोशनली भी और इनकी हेल्थ वाइज भी। कोई भी बच्चा आप लेके आते हैं, एज I always say, आप स्ट्रे बच्चे अडॉप्ट कीजिए, बट अगर आप ब्रीड वाला बच्चा ले आए हैं तो प्लीज़ जब तक कि वो बुढ़ा है, जब तक कि वो उसकी आखिरी सांस है, उसके पास रहिए। अगर आप सोचते हैं, करते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनका दिल इतना, क्या बोलूँ, इतना छोटा हो जाता है कि पार्किंग लॉट में अपने कुत्तों को बांध देते हैं क्योंकि अब वो बुढ़े हो चुके हैं। ये गलत है, ये बहुत गलत है। और याद रखिएगा, इनकी आवाज़ नहीं है तो क्या हुआ, इमोशंस तो सीधा डायरेक्ट इनका दिल जो है ऊपर वाले से जुड़ा हुआ है, इनको दुखी मत कीजिएगा। और अगर कोई लेके आ गया है और कोई मजबूरी है जिसकी वजह से आप नहीं पाल पा रहे हैं बच्चा जो है आपका, वैसे आपको मैं बता दूं, सॉरी बैकग्राउंड में जो स्नोरिंग की आवाज़ है वो मेरी फरी बच्चे की है <laughs> तो I am sorry, but मैं उसको अभी इस टाइम पे वो चुप नहीं करा सकती, वो सो रही है, उसकी खराटों की आवाज़ सह लीजिएगा। हाँ तो what I was saying was कि अगर आप बच्चे को लेके आ गए हैं और घर की किसी मजबूरी की वजह से, कोई फाइनेंशियल मजबूरी या फिर घर में कोई बड़े बुज़ुर्ग है जिनका ख्याल रखना है और आप इस बच्चे का ख्याल साइमल्टेनियसली नहीं रख पा रहे हैं, नो प्रॉब्लम, आप एक ऐसे घर में इसको दीजिए जहाँ इसको प्यार मिले। पर प्लीज़ इनको एक कोने में बांध के मत रखिए। दूसरा, इन्हें बालकनी में या छत पे मत रखिए, जैसे आजकल लोग करने लग गए हैं। आए दिन ऐसे वीडियो में देखती हूँ, दिल कैसे मानता है। याद रखिएगा, ये हमसे ज़्यादा समझदार हैं, ये हमसे ज़्यादा इमोशंस को समझते हैं और बहुत जल्दी अटैच, इनका दिल बहुत साफ़ है, ये आपसे बहुत जल्दी अटैच हो जाएंगे। इनको अपने से दूर मत कीजिएगा। इनकी ये फैमिली बन जाती है, इंसानों में ये अपनी दुनिया देखते हैं। इन्हें नहीं पता कि इनकी माँ कौन थी, किन से लेके आया गया है। इन्हें तो ये पता है कि ये हमारी दुनिया है। हम हमारी दुनिया में ये छोटा सा हिस्सा बन जाते हैं ना, पर इनकी दुनिया में तो हम हैं, सब कुछ हम हैं। हम कैसे इनसे इनकी दुनिया छीन सकते हैं, इनको अपने आप से दूर करके या फिर एक कोने में बांध के। आप अपने दूसरे बच्चे के होने पे पहले बच्चे को कोने पे तो नहीं बांधोगे ना, बिल्कुल वैसे ही फरी बच्चे को कोने में मत बांधो। नहीं पाल सकते, नहीं मैनेज हो रहा तो एक लविंग फैमिली को दे दीजिए। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको इन बच्चों को छत देनी है, शेल्टर देना है और बड़े प्यार से वो रखते हैं। सो दैट बी ऑल। बहुत क्लियर मैसेज देना चाहती हूँ सारे व्लॉगर्स को कि लप्पू अपने बच्चों को, फरी बच्चों को सिर्फ कंटेंट के लिए मत यूज़ करो, प्लीज़ गिव देम लव। और जो लोग व्लॉगर्स होके भी दिल से प्यार दे रहे हैं, वो सिर्फ कंटेंट के लिए प्यार झूठा नहीं दिखा रहे, वो एक्चुअली में प्यार करते हैं। आप सबको बोलूँगी दिल से शुक्रिया, thank you so much from the bottom of my heart. You people are amazing, you people are angels, you saved humanity. That be all. और लास्ट में एक छोटा मैसेज सबको दूंगी, अगर आप घर में कोई डॉग नहीं पाल पा रहे हो और आपका बड़ा मन है ना, कोई बात नहीं, जाके बाहर देखिए, बहुत सारे फरी बच्चे मिलेंगे, बहुत सारे स्ट्रे बच्चे मिलेंगे, जो स्ट्रे डॉग्स हैं, जो स्ट्रे कैट्स हैं, जो बहुत सारी आपको गाय दिखेंगी। तो अपनी डेली रूटीन में उनको फीड कराना शुरू कीजिए। आप देखिए वो वॉइड काफ़ी हद तक कम हो जाएगा जो आपको लगता है कि घर पे आप बच्चा नहीं पाल पा रहे, एक फरी बच्चा अडॉप्ट करना चाहते हैं पर वक्त नहीं है, कोई बात नहीं, ऑफिस से जाते आते टाइम बच्चों को फीड करा दीजिए। बहुत सारे स्ट्रे बच्चे हैं जिनको आपकी मदद चाहिए। That be all. Do like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye. Thank you so much for tuning in to Aaj Ki Chaye podcast.